एक नागरिक के तौर पे एक इनसान डड़ता है पुलिस ब्रूटालिटी से और जेल जाने से जो योगी जी ने डर निकाल दिया है पुलिस ने इन सारे जो करूनों का है वो बिलकुल तरचिया उड़ाई है अगर ये पुलिस एक आईपियस अफीसर एक आईजी रहेंग के साथ इसा कर सकती है तो आम आगरे के साथ इक पुलिस क्या कर दिया है हम को जब अरेस्ट किया गया उसके बाद हम कह रहे थे कि हम को आपरेट कर तो रहें आपके साथ आप हमें ड्रैक करके सड़क के किनारे ले जाया जा रहा था और तब ही से मेरे पैरों पे बेटन से मारना शुरू कर दिया था और उसके बाद जब हमें किनारे लेके गए तो वहाँ पे उन्होंने एक घेरे में हमें ले लिया और घेरे में लेके पीटना शुरू किया मुझे पहले थपड मारा तो मैं चेश्मा दूर गिर गया उसके बाद मेरे पीट पे बेटन से मारना शुरू किया मैंने हाथ अप ठाड़े जा रहे थे उसके बाद हमें एक पुलिस जीप में डालके बिना किसी महिला पुलिस कर्मी के महिला थाने लाया गया और मेरे साथियों के साथ से मुझे सेग्रिगेट कर दिया गया मुझे महिला थाने में बिठा लिया गया और उनको जहां पुरुश डिटेन किया जारे थे वहां रखा गया वहां से उनके चीखने की चिलाने की गालियों की आवाजें आ रही थी और पिटाई की उसके बाद जो है वह महीला पुलिस कर्मी जैसे जैसे आती गई उन्होंने मुझे मारा एक थी उन्होंने नाखुनों से मेरे चेहरे को नोचा मेरे बालों को और वो तमाचे मारते रहें। और फिर जो है बाद में मेरी ग्रिफ्तार ही दिखाती है। इतना ही नहीं। वहाँ पर मेरा 161 का कोई ब्यान नहीं लिया जाता है। फिर वो वहाँ पर बठाई रखा। फिर शाम को फिर देर से जो है मुझे वो किया गया कि आप यहाँ से हजर्द गान ठाने से लाके जो है। मुझे वहाँ पेश किया गया CGM के सामने जेल पर पेश किया लगबग साथ वजी के करीब। वहाँ पर भी मैं CGM के सामने पेश हुआ। उनको मैंने कहा किया मैं इनुसेंट। मैं था मैंने कोई वालेंस ना की है ना मैंने किसी को इसलिए उक्साया। वह कहते हैं कि आप जानते हैं सिस्टम ऐसे ही काम करता है। मैंने का मैं जानता हूं सिस्टम ऐसे काम करता है। पर यह सिस्टम इतना गिर चुका है इसका तजरबा मैं आज पहली वर्भू फेस कर रहा हूं। उसके बाद मुझे जाके वहां पर रुजे 21 तरी को मुझे रात को साड़े नो वजे मेरी जेल मींट्री हो दिया। मॉर्निंग में उस जेल में देर होगी ते चाड़े नो बज़े कोई खाना नहीं मिला। तो 22 तरी को सिवेरे जाके मुझे थोड़ा सा नाश्ता मिला। और 22 तरी को 12 मझे जाके जो है मतलब यह हुआ। तो यह जो दुर्ब विहार है पुलीस का। वह सारे जो आई पीसी का जो परसीजर है जो रखिजर है। और एक गृफ्तार व्यक्ति के जो राइट्स बनते हैं। मुझे खाना मिलना चाहिए। मुझे घर सड़ी लगने मुझे कमर मिलना चाहिए। पुलिस ने इन सारे जो कनूनों का है वो बिलकुल धजियां उड़ाई है अगर ये पुलिस एक IPS अफीसर एक आईजी राइंग के रिटार्ड अफीसर के साथ ऐसा कर सकती है तो आम आम नागरे के साथ ये पुलिस क्या करती है। जब शाम होने लगी तो मैं इस बात की मुझे फिक्र थी कि मेरे घरवालों को रही पताए कि मैं कहा हूँ अस्पताल में हूँ कि मौर्चरी में हूँ कि डिटेंड हूँ तो कम से कम मेरे घरवालों को खबर कर दी जाए कि मैं कहा हूँ तो मैं लगातार कहती रही कि मेरा अध थी कि एक मानवता कि आधार पे मैं उनसे कह सकूँगी कि आप मेरे परिवार वालों को खबर कर दें, ना मुझ से बात कराएं तो आप ही खबर कर दें, तो मैं ये कहती उससे पहले जैसे ही मैंने देहली से अंदर गई, उन्होंने फॉरण बहुत ही भदी गालियां मुझे द किस पोजिशन पे हैं वो, और उन्होंने जो है, वो कहा कि अच्छा तुम बहुत बोल रही थी वहाँ पर, तो तुम्हारे ओपर 307 लगाकर जेल में सड़ाऊंगा, ये उनकी भाशा थी और उसके बाद उन्होंने महिला पुलिस कर्मी से कहा कि इसको मारो, तो महिला पुल पर कसके लात मारी, देखें ऐसा है, दो चीजें हैं जो मुझे लगती हैं, जिस कारण मुझे टार्गट किया गया, एक तो यहां पर जो फेक अनकाउंटर हुए है, मैंने उनके बारे में पूरे उत्तर परदेश के जिलों से आर्टी आई में एक साल की सूचना मांग रख रखी है, इन उनकाउंटर के लिए, और जिसमें स्टेट गौर्मन को वही करना है, एक तो यह कारण हो सकता है, दूसरा कारण यह है कि मैं सोचल अक्टिविस्ट के साथ साथ मैं प्लिडिकल अक्टिविस्ट भी हूँ, मैं पॉलिटिक्स में हूँ, हमारी पार्टी ओल इन करता हूँ, और जो C.A. का उसका विरोध मिलिखित में करता हूँ, हमारी पार्टी उसका विरोध करती है, देखिए मैंने सुना था कि पुलिस को किस तरह से लगातार एक कम्यूनल जामा पहनाया जा रहा है, लेकिन पहली बार मैंने खुद यह फर्स्ट हैंड एक्स्पिर लोगों को, तो उस पे उनकी सफाई भी आई कि वो पाकिस्तान के नारे लगा रहे थे पक्ष में, लेकिन मैं तो नारे नहीं लगा रही थी, मैं तो मेरा विडियो लाइफ कर रही थी, मैं और मेरा विडियो गवाही देते हैं कि मैं किस तरह से पुलिस से कह रही थी कि 95% तुम लोग हो तो यह जो लगातार जो है मोदी जी के भारत में जो तुम लोग करके एक पर्टिकुलर कम्यूनिटी को जो है वो इल्जाम लगाया जा रहा है या चिनहित किया जा रहा है वो बहुत शौकिंग है आप जिनको उठा रहे हैं वही तो है तो यह सवाल उन पर भी उठता है कि आपने उन ही को क्यों उठाया एक और बड़ी बात मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि यह जो ग्रिफतारियां हुई है इनके समंद में मेरी लखनोव पुल्स को एक चनौती है आपके पास जितने भी वीडियो है आप सारी वीडियो सोचल मीडिया पर डा गया मेरा जो पानी था वो एक मीडिया कर्मी को वही प्रदर्शन स्थल पे चोट लगी थी वहां जादातर पानी मैंने उनको फरस्टेट देने में खर्च कर दिया था मेरे पास बहुत कम पानी था वो बोतल भी जो है वो जब मैं अस्पताल गई तो वहां पर भी वो पहल मेरे बदन पर नील है और अगर कोई महिला हो या नर्स हो तो मैं दिखा भी सकती हूँ कि मुझे कहा हमारा है तो उन्हों ने कहा उन्हों ने बिल्कुल उसको किनारे कर दिया और उसके बाद मुझे तीन इंजेक्शन दे के लिटाल के रखा और कहा कि यह लेटने का बहाना कर रही है इसको वापस थाने ले कर जाओ और थाने फिर उसी तरह पूरी रात रखा और जब तक अगले दिन हम जूडिशल कस्टिडी में जेल नहीं आ गए तब तक ना हमें खाने को दिया गया ना दवा दी गई